Hello guys, welcome to my channel MCQS का ADDA। सो हम लोग आज इस वीडियो में भारत की बहुउद्देशीय परियोजनाएं इस चैप्टर के क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। जो भी इस चैप्टर के जो भी क्वेश्चंस बनते हैं उन सबको हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, जो कि हमारा Lucent objective बुक का ये सारा का सारा क्वेश्चन है। Lucent objective बुक के सीरीज़ में हमने हिस्ट्री और साइंस कंप्लीट कर लिया, पॉलिटी। अभी हम लोग geography, indian geography के चैप्टर्स को देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर के क्वेश्चंस को देखना। आप लोग अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले इस तरह के जो भी वीडियोस होंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे। ठीक है, तो कोशिश कीजिएगा क्वेश्चंस को खुद से बनाने का। पहला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण निम्न में से किस नदी पे किया गया है? गोदावरी नदी, कावेरी नदी, दामोदर नदी, कोयना नदी। तो भारत का जो पहला बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है ये कौन सा है? तो ये है, ये जो नदी घाटी परियोजना ये है दामोदर नदी घाटी परियोजना। ठीक है, इसका नाम क्या है? दामोदर नदी घाटी परियोजना। और ये वेस्ट बंगाल और झारखंड में बहने वाली एक नदी है दामोदर, इसी के ऊपर ये बनाया गया है, जिसका नाम है दामोदर बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, और ये दामोदर नदी के ऊपर है। तो ऑप्शन सी हमारे यहाँ पे राइट हो जाएगा, दामोदर नदी। नेक्स्ट है, भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? सबसे बड़ी कौन सी है? दामोदर घाटी परियोजना, भाखड़ा नांगल परियोजना, हीराकुंड परियोजना या फिर चंबल घाटी परियोजना। तो जो सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है वो है भाखड़ा नांगल परियोजना, जो कि पंजाब में सतलज नदी के ऊपर स्थित है ये। और ये जो भाखड़ा नांगल परियोजना है ये राजस्थान, पंजाब, हरियाणा इन तीनों का ही संयुक्त परियोजना है। और ये जो ये सबसे बड़ा है, तो इसकी लंबाई कितनी है? छः सौ उनचास किलोमीटर। ठीक है, छः सौ उनचास किलोमीटर है इसकी लंबाई। और ये पंजाब में एक सौ उनहत्तर किलोमीटर है इसका लंबाई, हरियाणा में चौदह किलोमीटर है और बाकी राजस्थान में है। ठीक है, तो इसका जो कुल लंबाई है वो छः सौ उनचास किलोमीटर है। भाखड़ा नांगल परियोजना जो कि सतलज नदी पे है और ये सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराम्बिकुलम अलियार परियोजना निम्न में से किन राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, केरल और तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश या फिर कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। तो पराम्बिकुलम जो अलियार ये परियोजना है, पराम्बिकुलम अलियार परियोजना, ये किन राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? तो ये केरल और तमिलनाडु की सम्मिलित परियोजना है, पराम्बिकुलम अलियार परियोजना। ऑप्शन बी राइट होगा, केरल और तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मचकुंड परियोजना किन दो राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? मचकुंड परियोजना तो ये पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश या फिर कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। मचकुंड परियोजना, ये जो परियोजना है ये उड़ीसा और आंध्र प्रदेश की सम्मिलित परियोजना है।
ये दुदुमा जलप्रपात के पास स्थित है ये। मचकुंड परियोजना जो कहाँ पे स्थित है? दुदुमा जलप्रपात है, वहाँ पे स्थित है ये दुदुमा जलप्रपात। और ये उड़ीसा और आंध्र प्रदेश की जो है सम्मिलित परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मयूराक्षी परियोजना से भारत के कौन से दो राज्य लाभान्वित होते हैं? मयूराक्षी परियोजना से ऑप्शंस हैं बिहार और उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और असम, पश्चिम बंगाल और झारखंड, झारखंड और मध्य प्रदेश। मयूराक्षी परियोजना जो है इससे जो राज्य लाभान्वित होते हैं वो है पश्चिम बंगाल और झारखंड। तो ऑप्शन सी हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा की सम्मिलित परियोजना का नाम क्या है? आंध्र प्रदेश और उड़ीसा इन दोनों की जो सम्मिलित परियोजना है उसका नाम हमें बताना है। मचकुंड, मयूराक्षी, नागार्जुन सागर, पोचमपाद। तो हमने यहाँ पे देखा था मचकुंड परियोजना जो है ये आंध्र प्रदेश और उड़ीसा की सम्मिलित परियोजना थी। तो सेम क्वेश्चन है वही, आ, बस क्वेश्चन को उल्टा कर दिया है। आंध्र प्रदेश और उड़ीसा मचकुंड परियोजना, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उकाई परियोजना कहाँ पे स्थित है? मध्य प्रदेश में तापी नदी पर, गुजरात में तापी नदी पर, गुजरात में साबरमती नदी पर या फिर मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर। उकाई परियोजना, ये जो उकाई परियोजना है ये किस नदी पे है? तो ये गुजरात में तापी नदी पे है, ठीक है। तापी नदी मध्य प्रदेश में भी बहती है, तो ये गुजरात में तापी नदी पे है उकाई परियोजना। इस चीज़ को याद रखिएगा, मैं भी कभी स्टेट पूछते तो गुजरात होगा, तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है, कौन सी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण टेनेसी नदी घाटी परियोजना के आधार पर किया गया है? टेनेसी नदी घाटी परियोजना के आधार पर किस नदी घाटी परियोजना का निर्माण हुआ है? ऑप्शन है दामोदर घाटी परियोजना, भाखड़ा नांगल परियोजना, हीराकुंड परियोजना या फिर नर्मदा सागर परियोजना। तो दामोदर घाटी जो ये परियोजना है ये टेनेसी नदी घाटी परियोजना के आधार पे इसका निर्माण किया गया है। तो ऑप्शन ए हमारा राइट होगा, ये अमेरिका का टेनेसी है, टेनेसी नदी घाटी परियोजना इसी के आधार पे किया गया है दामोदर घाटी परियोजना का निर्माण। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? पेरियार राज्य जल विद्युत परियोजना जो है किस राज्य में है? कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु या फिर आंध्र प्रदेश। पेरियार जल विद्युत परियोजना जो है ये है केरल में, पश्चिमी घाट की शिवागिरी पहाड़ियों से पेरियार नदी का उद्गम होता है और ये केरल राज्य में है, ठीक है। तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पे चल रही है? ऑप्शन है ताप्ती, गोदावरी, नर्मदा या फिर कृष्णा। सरदार सरोवर परियोजना जो ये चल रहा है नर्मदा नदी के ऊपर, तो ऑप्शन सी राइट होगा इसका। नेक्स्ट है, इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? ऑप्शन है केरल, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर। इडुक्की, इडुक्की जल विद्युत परियोजना जो है ये केरल में है, तो ऑप्शन ए राइट होगा।
ओके, नेक्स्ट देखते हैं, सुमेलित करना है यहाँ पे, परियोजनाएं हैं और राज्य हैं, कौन सा परियोजना किस राज्य में है वो बताना है। कोसी परियोजना, कोसी परियोजना किस राज्य में है? तो कोसी नदी जो है वो बिहार में बहती है और बिहार का शोक भी कह, कहते हैं कोसी नदी को, तो ये ऑब्वियस है बिहार में होगा। नेक्स्ट है नागा अर्जुन परियोजना। नागा अर्जुन परियोजना जो है ये आंध्र प्रदेश की परियोजना है। मयूराक्षी परियोजना ये है पश्चिम बंगाल और हीराकुंड ये उड़ीसा हो जाएगा। तो ए का, ए का वन होगा, देखिए ए का वन जो है वो ए और सी दोनों में है, बी का थ्री भी है, सी का देख लेते हैं हम लोग, तो सी का मयूराक्षी परियोजना में देखा था पश्चिम बंगाल होगा, तो सी का फोर होगा, डी का टू, ऑप्शन सी यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में है? सलाल जल विद्युत परियोजना ऑप्शन से हरियाणा, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश या फिर पंजाब। सलाल जल विद्युत परियोजना जो है ये चिनाब नदी पे है और ये जम्मू कश्मीर में है। सलाल जल विद्युत परियोजना कहाँ पे है? जम्मू एंड कश्मीर में है, चिनाब नदी के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है वान सागर परियोजना से लाभान्वित कौन से राज्य होते हैं? वान सागर परियोजना ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात या फिर राजस्थान और गुजरात। बान सागर जो ये परियोजना है ये सोन नदी के ऊपर है और ये उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार जो है इससे लाभान्वित होते हैं। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार, तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है भारत तथा एशिया की एकमात्र अधोभौमिक संजय जल विद्युत परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? संजय जल विद्युत परियोजना जो है ये किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर जम्मू कश्मीर। इसका आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। किन्नौर जिले में, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में भावा नदी के ऊपर बनाई जा रही है और ये एशिया की पहली पूर्व रूप से भूमिगत परियोजना है, ठीक है। अधो भौमिक का मतलब है कि भूमिगत परियोजना है ये, ठीक है। तो ये भारत तथा एशिया की एकमात्र अधोभौमिक संजय जल विद्युत परियोजना है जो कि हिमाचल प्रदेश में बनाई जा रही है किन्नौर जिले में भावा नदी के ऊपर, ठीक है। तो ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट है ढिकरोंग जल विद्युत परियोजना देश के किस राज्य में निर्माणाधीन है? ढिकरोंग जल विद्युत परियोजना ऑप्शन है असम, झारखंड, उत्तराखंड या फिर अरुणाचल प्रदेश। ढिकरोंग जल विद्युत परियोजना जो है ये अरुणाचल प्रदेश में है, तो ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है सुमेलित करना, इसमें बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। शक्ति परियोजनाएं हैं और राज्य हैं। जवाहर सागर, जवाहर सागर जो है ये राजस्थान में है, तो ये सही हो जाएगा। नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश, ये भी सही है। गांधी सागर मध्य प्रदेश में है, ये भी सही है। शिव समुद्रम जो है ये केरल में नहीं बल्कि कर्नाटक में है, तो हमें जो सुमेलित नहीं है वो बताना था, तो ऑप्शन सी राइट होगा। शिव समुद्रम केरल में नहीं है बल्कि कर्नाटक के मैसूर में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकटक शक्ति परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, मेघालय, केरल या फिर मणिपुर। लोकटक शक्ति परियोजना जो है ये मणिपुर चूड़ाचंदपुर जिले में है, मणिपुर के चूड़ाचंदपुर जिले में है। तो ऑप्शन डी हमारा राइट हो जाएगा। लोकटक शक्ति परियोजना कहाँ पे है? मणिपुर में। नेक्स्ट है रिहंद बांध परियोजना किन राज्यों की सिंचाई होती है? रिहंद बांध परियोजना से किन राज्यों की सिंचाई होती है? ऑप्शन है गुजरात और महाराष्ट्र, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और बिहार, केरल और कर्नाटक। रिहंद बांध परियोजना से सिंचाई होती है किन राज्यों की? तो ये है उत्तर प्रदेश और बिहार, इन दोनों की सिंचाई होती है। तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना निम्नलिखित नदी से किससे संबंधित है? तुलबुल परियोजना, ऑप्शन है व्यास, रावी, झेलम, सतलज। तुलबुल परियोजना जो है ये इससे कौन सा नदी संबंधित है? तो तुलबुल परियोजना जम्मू एंड कश्मीर में वुलर झील के मुहाने पर है और ये झेलम नदी से संबंधित है। तो ऑप्शन सी राइट होगा, झेलम। ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में वुलर झील के मुहाने पे है तुलबुल परियोजना। नेक्स्ट है भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पे निर्मित है? तो हमने देखा था भाखड़ा नांगल परियोजना के बारे में कि ये पंजाब के सतलज नदी पे निर्मित है। तो ऑप्शन डी राइट होगा इसका। नेक्स्ट है सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित राज्य कौन कौन से हैं? सरदार सरोवर परियोजना, ऑप्शन से राजस्थान, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश, या फिर राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र, या फिर गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश। सरदार सरोवर परियोजना से जो लाभान्वित राज्य होंगे वो हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र। तो ऑप्शन सी हमारा इसका राइट होगा। नेक्स्ट है दामोदर नदी घाटी परियोजना से कौन कौन से राज्य लाभान्वित होते हैं? ऑप्शन से पश्चिम बंगाल और बिहार, बिहार और उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और झारखंड। तो दामोदर नदी घाटी जो परियोजना है इससे जिस जिस राज्य को लाभ मिलता है वो है पश्चिम बंगाल और झारखंड। तो ऑप्शन डी राइट होगा इसका। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन तमिलनाडु और केरल की संयुक्त नदी घाटी परियोजना है? तमिलनाडु और केरल की। ऑप्शन है पेरियार, पराम्बिकुलम अलियार, इडुक्की, पापनासम। तो तमिलनाडु और केरल की जो संयुक्त परियोजना है वो है Parambikulam Aliyar. Option B right होगा। इस टाइप का क्वेश्चन हमने पहले भी देखा हुआ है। नेक्स्ट है जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पे है? ऑप्शन है कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, महानदी। जायकवाड़ी परियोजना, ये जो परियोजना ये महाराष्ट्र में है और ये गोदावरी नदी पे स्थित है। तो ऑप्शन सी राइट होगा इसका। नेक्स्ट है महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन है जोग प्रपात पर, पायकारा प्रपात पर, शिव समुद्रम प्रपात पर या फिर गोकक प्रपात पर। महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना ये स्थित है जोग प्रपात पे। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बगलिहार जल विद्युत परियोजना की स्थापना किस नदी के ऊपर की जा रही है? ऑप्शन है सिंधु, सतलज, झेलम, चिनाब। बगलिहार जल विद्युत परियोजना की जो स्थापना है ये की जा रही है चिनाब नदी के ऊपर। तो ऑप्शन डी राइट होगा।
नेक्स्ट है, कोयना हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना किस राज्य में स्थित है? कोयना हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना, ऑप्शन है बिहार, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र। कोयना हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना जो है ये स्थित है महाराष्ट्र राज्य में, तो ऑप्शन डी हमारा राइट होगा। कई सारे ही क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए आपको आ, सारे याद रहने चाहिए। जो भी नदी घाटी परियोजनाएं हैं, इससे एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, इसलिए ये चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है। और वैसे तो हम लोग chapter wise मैं आपको कराती हूँ, तो कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है या है भी तो मैं सारे चैप्टर करा देती हूँ, क्योंकि हर एग्ज़ाम का सिलेबस सेम नहीं होता। किसी एग्ज़ाम में आ, कोई टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, किसी में नहीं होता है, तो सारे ही चैप्टर इसलिए मैं करा देती हूँ। आप अपने हिसाब से आपके सिलेबस में जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप उसको पढ़ेंगे, है ना। लेकिन मेरा काम है पूरा कंप्लीट कराना, तो मैं पूरा कंप्लीट करवाऊँगी। नेक्स्ट है, नाथपा झाकड़ी परियोजना किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड। नाथपा झाकड़ी परियोजना जो है ये स्थित है हिमाचल प्रदेश में और ये सतलज नदी के ऊपर है हिमाचल प्रदेश में, तो ऑप्शन बी राइट होगा इसका। नेक्स्ट है, नाथपा झाकड़ी परियोजना किस नदी पे है? तो मैंने बताया सतलज नदी पे है और ये हिमाचल प्रदेश में है, इसका ऑप्शन ए होगा। ओके सॉरी, ठीक है। ओके नेक्स्ट है, नाथपा झाकड़ी परियोजना किस नदी पे? तुमने देखा सतलज। नेक्स्ट है, भाखड़ा नागल एक संयुक्त परियोजना है किन राज्यों की? भाखड़ा नागल जो परियोजना है किसकी संयुक्त परियोजना है? तो ये मैंने बताया भी था आपको, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, इन तीनों की संयुक्त परियोजना है भाखड़ा नागल परियोजना, जो कि सतलज नदी के ऊपर है। नेक्स्ट है, गिरना परियोजना कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और छत्तीसगढ़। गिरना परियोजना जो ये स्थित है महाराष्ट्र में, तो ऑप्शन बी राइट होगा इसका। नेक्स्ट है, कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा भारत नेपाल सहयोग परियोजना के अंतर्गत नहीं आता है? भारत और नेपाल के सहयोग परियोजना के अंतर्गत कौन सा परियोजना नहीं आता है, मैं वो बताना है। ऑप्शंस है शारदा बांध परियोजना, टनकपुर बांध परियोजना, पंचेश्वर परियोजना, चूखा परियोजना। तो इसमें से कौन सा वो परियोजना जो भारत और नेपाल संयुक्त परियोजना के अंतर्गत नहीं आता है? तो वो है चूखा परियोजना। चूखा परियोजना जो है ये भारत और भूटान के सहयोग से है, ठीक है। बाकी के जो है शारदा बांध परियोजना, टनकपुर बांध परियोजना, पंचेश्वर परियोजना, ये सब भारत और नेपाल संयुक्त परियोजना है, जबकि चूखा परियोजना जो है ये भारत और भूटान का संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? माही बजाज सागर परियोजना गुजरात और राजस्थान, चंबल परियोजना राजस्थान और मध्य प्रदेश, व्यास परियोजना राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, इंदिरा गांधी नहर परियोजना राजस्थान और पंजाब। तो इसमें जो सुमेलित नहीं है हमें वो बताना है। तो देखिए माही बजाज सागर परियोजना जो है गुजरात और राजस्थान होगा, ये सही है। चंबल परियोजना राजस्थान और मध्य प्रदेश होगा, ये भी सही है। व्यास परियोजना राजस्थान, पंजाब और हरियाणा, ये भी सही हो जाता है। जो सुमेलित नहीं है वो है ऑप्शन डी, इंदिरा गांधी नहर परियोजना जो है ये राजस्थान और पंजाब के साथ साथ हरियाणा में भी है, ठीक है।
तो ऑप्शन डी हमारा राइट होगा। नेक्स्ट है हीराकुंड परियोजना किस नदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करती है? हीराकुंड जो परियोजना है ये उड़ीसा में है और ये किस जल प्रवाह को नियंत्रित करती है हमें वो बताना है। ऑप्शन है कृष्णा, महानदी, ताप्ती और नर्मदा। तो इसका आंसर हो जाएगा महानदी। उड़ीसा में ही बहती है महानदी। तो हीराकुंड जो परियोजना जो उड़ीसा में है ये महानदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करती है। तो ये महानदी के ऊपर है, ऑप्शन बी राइट होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हीराकुंड परियोजना किस राज्य में? तो मैंने अभी बताया उड़ीसा में हीराकुंड परियोजना। नेक्स्ट है कर्नाटक में स्थित बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है जो कर्नाटक में स्थित है? ऑप्शन है दामोदर, भाखड़ा, तुंगभद्रा और कोसी। तो कोसी तो बिहार में है, भाखड़ा हमने देखा था पंजाब, राजस्थान। तो तुंगभद्रा जो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है ये कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा इसका, तुंगभद्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिडकल परियोजना किस नदी पे है? हिडकल परियोजना, ऑप्शन है घाट प्रवाह, सतलज, रावी, बेतवा। हिडकल परियोजना जो है ये स्थित है घाट प्रवाह नदी के ऊपर, तो ऑप्शन ए इसका राइट होगा। नेक्स्ट है काकड़ापार परियोजना किस नदी से संबंधित है? काकड़ापार जो परियोजना है ये ताप्ती नदी पे है, तो ऑप्शन ए इसका भी राइट होगा। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना किस नदी के ऊपर निर्मित है? रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना जो है उत्तर प्रदेश में है और ये किस नदी के ऊपर निर्मित है? ऑप्शन है घाघरा नदी, बेतवा नदी, सोम नदी, चंबल नदी। तो रानी लक्ष्मीबाई जो बांध परियोजना है ये बेतवा नदी के ऊपर निर्मित है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है टिहरी पनबिजली कॉम्प्लेक्स निम्नलिखित में से किस एक नदी के ऊपर अवस्थित है? टिहरी पनबिजली कॉम्प्लेक्स जो है ये किस नदी के ऊपर स्थित है? ऑप्शन है अलकनंदा, भागीरथी, धौलीगंगा, मंदाकिनी। टिहरी पनबिजली कॉम्प्लेक्स ये स्थित है भागीरथी नदी के ऊपर, ऑप्शन बी राइट होगा, ये उत्तराखंड में है। नेक्स्ट है ओंकारेश्वर परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक से संबंधित है? ओंकारेश्वर परियोजना किस नदी से संबंधित है? ऑप्शन है चंबल, नर्मदा, ताप्ती, भीमा। ओंकारेश्वर जो परियोजना है ये नर्मदा नदी से संबंधित है, नर्मदा नदी के ऊपर है, तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ पे अवस्थित है? तपोवन और विष्णुगढ़ जल परियोजना जो है ये कहाँ पे है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और राजस्थान। तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत जो परियोजनाएं हैं ये दोनों उत्तराखंड में है, ऑप्शन सी राइट होगा इसका। नेक्स्ट है दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस एक नदी पर आधारित है? दुलहस्ती पावर स्टेशन, ऑप्शन है व्यास, चिनाब, रावी और सतलज। तो दुलहस्ती पावर स्टेशन जो है जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में है और ये चिनाब नदी के ऊपर आधारित है, तो ऑप्शन बी राइट होगा इसका। नेक्स्ट है गंडक परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? ऑप्शन है बिहार और उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल, बिहार और मध्य प्रदेश। गंडक परियोजना जो है ये बिहार और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है और इससे नेपाल को भी लाभ मिलता है, ऑप्शन ए राइट होगा इसका।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदी घाटी परियोजनाओं में से किस एक का लाभ एक से अधिक राज्य को प्राप्त होता है? ऑप्शन है चंबल घाटी, इडुक्की परियोजना, शरावती परियोजना या फिर हीराकुंड परियोजना। तो चंबल घाटी जो परियोजना है इससे मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों को लाभ मिलता है चंबल घाटी से। इडुक्की परियोजना से सिर्फ केरल को लाभ मिलता है। शरावती परियोजना से सिर्फ कर्नाटक को, हीराकुंड परियोजना से सिर्फ और सिर्फ उड़ीसा को लाभ मिलता है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है, एक से अधिक राज्य को लाभ मिलता है, तो ऑप्शन ए राइट होगा चंबल घाटी परियोजना, इससे मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों को ही लाभ मिलता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागा अर्जुन सागर बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी के ऊपर स्थित है? ऑप्शन है ताप्ती, कोसी, गोदावरी और कृष्णा। नागा अर्जुन सागर बहुउद्देशीय जो परियोजना है ये कृष्णा नदी के ऊपर है, तो ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है, हमें मैच करना है, परियोजना है और उसके राज्य दिए गए हैं। हीराकुंड जो परियोजना ये उड़ीसा में है, तो डी का फोर हो जाएगा, ये डी का फोर से मैच होगा। मैटूर, मैटूर परियोजना तमिलनाडु, मयूराक्षी परियोजना जो है ये पश्चिम बंगाल हो जाएगा और नागार्जुन आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो ए का वन बी का थ्री देख लेते हैं हम लोग, ए का वन बी का थ्री, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ए का वन सिर्फ ऑप्शन ए में ही है, तो वैसे भी राइट होगा, वैसे मैंने मैचिंग करके ही बता दिया है। ठीक है, नेक्स्ट है भारत पाक बगलिहार परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक के ऊपर स्थित है? बगलिहार परियोजना ये भारत और पाकिस्तान का है बगलिहार परियोजना, ये किस नदी के ऊपर स्थित है? ऑप्शन है सतलुज, झेलम, व्यास या फिर चिनाब। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो चिनाब होगा, चिनाब नदी के ऊपर है ये, जम्मू कश्मीर में है। सो गाइज, भारत की बहुउद्देशीय नदी घाटी जो परियोजना थी इसके सारे क्वेश्चंस हमने देख लिए जो कि Lucent objective बुक के थे। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा एंड uh, कोशिश कीजिएगा इन सबको uh, याद रखने का। और जो भी Lucent MCQS का मैंने जो भी chapter wise जो भी सारे सब्जेक्ट कराए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप लोग प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे, chapter wise सारे MCQS दिख जाएंगे आपको। डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दिया हुआ है, या फिर आप प्लेलिस्ट को भी फॉलो कर सकते हैं, आपको वहाँ से भी मिलेगा। सो, वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड uh, कुछ डाउट रह गया है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं मुझसे, मैं कोशिश करूँगी आपको कमेंट के थ्रू ही रिप्लाई करने का। And so like and subscribe, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले जो भी इस तरह के वीडियोस होंगे उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जाते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज, बाय, टेक केयर।